हेलो व्यूवर्स कैसे हैं आप सब लोग तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ आपकी रिक्वेस्ट फे फोटो वाला के तो बहुत है सिंपल है अगर आपको टेक्निक पता होगी तो आप भी से बना पाएंगे असानी से चलिए फिर शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमा हमारे स्पॉंज है बड़ा वाला बीच में से थोड़ा उठा हुआ हाला कि बहुत ज्यादा उठा नहीं है इसके दो कारण होते हैं या तो टेंपरिचर थोड़ा सा ज्यादा हो दूसरा की जैसे आपका मोल्ड माली बड़ा है और उसमें बैटर भी बहुत कम है तब भी ऐ ज्यादा जला नहीं नहीं तो पता नहीं जल भी सकता था क्योंकि हम तो हमेशा सेटिंग पर रखते हैं लेकिन चलिए चोड़ी उस बात को अभी तो हमारे स्पॉंज ठीक है और यह फ्लेवर हमें बनाना है पाइनेपल जो सबस्पर वाला पाट था स्पॉंज का वह हमने पीच में रख दिया है तो क्रीम के केक में प्रॉब्लम नहीं होती है आपका स्पॉंज बेक होना चाहिए थोड़ा वह आड़ा ठेड़ा भी होगा ना वह भी चल जाता है क्रीम से उसको हम सब बैलेंस कर लेते हैं यह तिन वाला पाइनेपल है इसको भी हम चॉप करके ले है तो और फोटो भी हमने लाके रखी हुई थी तो कई बार हमें सब्सक्राइबर कमेंट कर रहे थे कि फोटो वाला केक सिखाए तो आज मिर पर आडर आया तो मैं सुचा कि चली सबसे पहले इसी की एक वीडियो बना लेते हैं तो पाइनेपल केक जैसे हम हर टाइम बनाते हैं वैसे ही बनाना है बस यह है कि आपको प्रेक्टिस करते रहोगे तो जल्दी सीखते भी जाओगे एक सब्सक्राइबर पूछ रहेते हमें कि हमारी टर्न टेबल है वह कौन सी होनी चाहिए तो देखिए मेरी भी आपको लग रही होगी लोही की है लेकिन यह भी प्लास् भी खराब होने के चांसे रहते हैं तो हम इसे कोई भी फ्लेवर हो तो इसके लिए फ्लेवर हम बस बीच में यूज़ करते हैं साइड में अपना वनीला क्रीम नौमल ही लगाते हैं तो पैलेट नाइफ के हेल्प से इसको प्लेन कर लेंगे और यह देख लिए हमारे स्क्र केस्टमर ने हमने एक फोटो दिखाई थी तो वैसा ही हम उसके लिए त्यार कर रही है विर्कुल और बोर्ड भी हमने बढ़ा लिया है कि लास्ट टाइम एक सब्सक्राइबर ने हमने पूछा था डॉक्टर साब कि आप अपने केक बोर्ड को कैसे साफ करते हो तो यह हमार करते हैं तो नाराज हुझ जाएगा और फिर इसको भी इसी तरीके से यूज करना है और दिख लिए सेम प्रोसीजर फिर सेम टेखनिक है और एक को रहते हैं उसको राउंड डली से नहीं कर सकते आप लोग तो इसलिए अब इसको भी अंदर फ्रीज में रख देते हैं जब तक दोने हमारे सेट होजेंगे यह हमारा डाफ चॉकलेट का गुनाश है यह वन रेशो टू मैं यूज कर रहा हूं नॉर्मली हम यूज करते हैं वन रेशो वन बट जो केक की पिच्चर थी उसको देखके मुझे समझ आ रहा था उसकी जो ड्रिपिंग थी और ज्यादा अन इक्वल थी अगर वन रेशो वन यूज करते तो काफी अच्छी ड्रिपिंग आती है लेकिन उसमें जैसा पिच्चर को भी उपर रखेंगे एक चीज और सीख लीजे देखिए अगर आपका केक सेंटर में नहीं है तो आप ऐसे इसको छोटे पैलेट नाइफ को या ब्रेट नाइफ को पसा के इसको सेंटर में कर सकते हैं क्योंकि उपर से तो फिर गनाश आई जाएगा और यहां पर भी गना आते रहे तक तो ठंडा नाओ देखिए यह होती है कि एडिबल फोटो प्रिंट मतलब खाने वाली फोटो तो यह हम करवा के लेके आते हैं हमें 170-200 रुपे की तक्रीबन यह पढ़ती है एक शीट तो हमें तो लगवानी थी छोटे वाले केक के उपर तो इसलिए हमने इसम नीचे फोटो प्रिंट का कोई भी ओडर नहीं लेते हैं लेकिन उन्होंने पैसे हमें पूरे दिये थे कस्टमर ने और उन्हें छोटा ही प्रिंट चाहिए था तो यह हमने निकल वाली है इसको आप अराम से एक दो दिन तक रख सकते हैं आपको बहार ही रखना है और यह अब आपका फोटो भी छूट गया है कि यह फोटो छूटता नहीं है बरसातों के टाइम में तो ऐसे कट करने के बाद इस फोटो को आप थोड़े फ्रीजर में रखेंगा तो यह आराम से निकल जाएगा और यह हमने उपर से चिपका दी है देखिए कोई मुश्किल काम न दाएगा तो इसको सबसे पहले हमें बॉक्स में रखना है फिर इसके बाद हम इसको फ्रीज में रखेंगे क्योंकि क्या पानी की डिपिंग आ जाती है तो उससे यह फोटो खराब हो जाता है वैसे यह खराब नहीं होता पहले वेफर शीट पे पोटो प्रिंट होते थे आ सब्सक्राइब करें और मुझे भी मोटिवेट करें ताकि मैं भी आगे बढ़ सकूँ आपके लिए अच्छी यची वीडियो